Subscribe now and press the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि किसी भी एग्जाम में गणित का कितना महत्व अब हो चुका है, क्योंकि कोई भी एग्जाम है दोस्तों उसमें 30 प्लस मैथ पूछता है। तो दोस्तों, मैथ को मजबूत बनाने के लिए आपको छोटे-छोटे सवाल को बनाना चाहिए, क्योंकि इससे दोस्तों आपका बड़ा-बड़ा सवाल तेजी से बनेगा। जैसा कि दोस्तों इस तरह का प्रश्न को आपको पढ़ते ही आंसर जवाब देना है। तो दोस्तों आप इसे प्रश्न को दो तीन बार या दो तीन बार बना लेते हैं तो आप इसे पढ़ते ही उत्तर दे दीजिएगा। वैसे भी दोस्तों आप में से बहुत ऐसा होगा कि इस प्रश्न का उत्तर पहले सोच लिए होंगे क्या होगा। तो दोस्तों देखिए इस प्रश्न में क्या कह रहा है। प्रश्न कह रहा है ए किसी काम को 20 दिन में करता है, ए किसी काम को 20 दिन में करता है एवं बी उसी काम को 30 दिनों में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में करेगा। दोस्तों आप देख रहे हैं कि दो व्यक्ति हैं और दोनों व्यक्ति अलग-अलग दिन में काम करता है। जब दोनों व्यक्ति मिल जाए साथ में तो कितने दिन में उसको काम खत्म कर देगा। तो दोस्तों इस प्रश्न को बनाने में कुछ नहीं लगता है दोस्तों, बस जैसा कि देख रहे हैं ए व्यक्ति जो है कितना दिन में काम कर रहा है, 20 दिन में काम कर रहा है, और बी कितना दिन में कर रहा है दोस्तों, बी जो कर रहा है ये 30 दिन में काम कर रहा है। तो टोटल काम निकालने के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, दोनों का एलसीएम लेंगे, तो दोनों का 30 और 20 का एलसीएम हो जाएगा 60, कितना हो जाएगा 60। तो ये हो गया आपका टोटल वर्क हो गया। अब दोस्तों यहाँ आएगा एक दिन का काम। जब ये ए 20 दिन में 60 काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, 3 काम करेगा एक दिन में। अब दोस्तों ये बी जो है, बी 30 दिन में 60 कम कर रहा है तो एक दिन में कितना कम करेगा दोस्तों, ये 2 कम करेगा। तो अब दोनों जब मिल जाएगा दोस्तों, देखिए जब ए और प्लस बी जब दोनों मिलके काम करेगा तो दोस्तों एक सूत्र होता है, मतलब कुल कार्य बटे क्षमता। तो जब ये दोनों मिलके काम करेगा एक दिन में कितना कम होगा, क्योंकि ये ए का एक दिन का काम है 3 दिन और बी का एक दिन का काम है 2 दिन, तो दोनों मिल जाएगा तो 5 कम हो जाएगा। और टोटल काम कितना हो गया था दोस्तों, 60 हो गया था, टोटल काम 60 हो गया और नीचे दोनों मिलके 5 हो गया, तो बारह पंचे साठ, यानी कि दोस्तों आ गया आपका बारह। बारह दिन में दोनों मिलकर काम को समाप्त कर देगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है दोस्तों। एक बार फिर से देख लीजिए, ए काम कर रहा है 20 दिन में और बी काम कर रहा है उसी काम को कितने दिन में कर रहा है दोस्तों, ए काम कर रहा है, ए काम कर रहा है 20 दिन में और बी उसी काम को कर रहा है 30 दिन में। तो जब दोनों मिलकर काम करेगा तो कितने दिन में काम खत्म करेगा, तो जब दोस्तों इसका एलसीएम लेंगे तो टोटल वर्क आएगा, ये आ गया आपका टोटल वर्क। और दोस्तों यहाँ जो आएगा ये एक दिन का काम आएगा। जब ए 20 दिन में 60 काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, ये 3 काम करेगा एक दिन में। अब बी 30 दिन में, बी 30 दिन में 60 कम कर रहा है तो एक दिन में कितना कम करेगा, 2 कम करेगा। अब दोनों मिलकर इस काम को कितने दिन में करेगा, दोनों मिलकर इस काम को करेगा दोस्तों। एक आता है कम का एक फार्मूला सूत्र होता है दोस्तों, कुल कार्य बटे क्षमता, तो जब दोनों मिल जाएगा तो क्षमता एक दिन का कितना हो जाएगा, पाँच क्षमता हो जाएगा, यानी कि ए, ए जो कम कर रहा है तीन कम कर रहा है और बी दो कम कर रहा है, तो कुल कार्य पाँच और नीचे, सॉरी दोस्तों कुल कार्य साठ था और नीचे पाँच रहते, बारह पंचे साठ, यानी कि बारह दिन में काम समाप्त हो जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों एक और ऐसा ही प्रश्न है, ए किसी कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है जबकि बी इसे पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है, तो दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेगा। तो दोस्तों यह प्रश्न भी उसी तरह से बनेगा। तो ए, ए कितने दिन में काम कर रहा है दोस्तों, ए कर रहा है दस दिन में, और बी, बी कितने दिन में काम कर रहा है दोस्तों, उसी काम को पंद्रह दिन में काम कर रहा है। तो टोटल वर्क निकालेंगे, टोटल वर्क जो होगा दोस्तों इन दोनों का एलसीएम होगा, तो एलसीएम कितना हो जाएगा, कुल कार्य, तो कुल कार्य कितना होगा इन दोनों का दस और पंद्रह का एलसीएम कितना हो जाएगा तीस। तो ये हो गया आपका टोटल वर्क यानी कि कुल कार्य हो गया। जब ए दस दिन में तीस काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, तीन काम करेगा। ये हो गया एक दिन का काम, एक दिन का काम हो गया। अब बी पंद्रह दिन में तीस कम करा तो एक दिन में कितना कम करेगा, दो कम करेगा दोस्तों। अब दोनों मिलकर, अब दोनों मिलकर काम जो करेगा तो आप जानते हैं कि कुल कार्य बटे क्षमता, तो जब दोनों मिलेगा तो कितना हो जाएगा, यह ए एक दिन का तीन कम और बी दो, पाँच कम हो गया, तो तीस बटे पाँच, तो छप्पन से तीस कट जाएगा, यानी कि छः दिन में काम समाप्त हो जाएगा। एक बार ध्यान से आप पीछे करके वीडियो देख लीजिएगा। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए दोस्तों, यदि x plus one व एक्स बराबर पाँच हो तो x square plus one व एक्स का मान क्या होगा। दोस्तों इस तरह का प्रश्न बनाने के लिए बहुत ही आसान है, लेकिन दोस्तों आपको एक सूत्र याद रखना पड़ेगा, तो जल्दी एकदम तुरंत बन जाएगा दोस्तों, आंख झपकते ही बन जाएगा। तो देखिए दोस्तों इसका सूत्र होता है x plus one by x बराबर आपका मान लेते हैं यहाँ पे के, ठीक। तब दोस्तों इसका तब जो है इसका होगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा के स्क्वायर, और यहाँ प्लस दोनों है, यहाँ दोनों दोनों प्लस प्लस है तो प्लस यहाँ माइनस हो जाएगा, दोनों प्लस प्लस है तो माइनस टू हो जाएगा। एक बार सूत्र ध्यान से देखिए दोस्तों, सूत्र है आपका ए, देखिए इस तरह का सवाल बनाने के लिए एक सूत्र आपको याद होना चाहिए, x plus one by x बराबर के, यहाँ पे कुछ भी संख्या होगा दोस्तों हम उसे के मान लिए, तब तो, तो क्या होगा दोस्तों यहाँ पे आपका x square plus one by x square बराबर बराबर जो होगा के स्क्वायर बनाने के लिए एक सूत्र आपको याद होना चाहिए, x plus one by x बराबर के, यहाँ पे कुछ भी संख्या होगा दोस्तों हम उसे के मान लिए, तब तो, तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे आपका x square plus one by x square बराबर बराबर जो होगा के स्क्वायर माइनस टू कर दीजिएगा। यही सूत्र आपको सवाल तुरंत बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे स्क्वायर है और तुरंत बन जाएगा, और दोनों में प्लस प्लस है इसलिए क्या करना है, माइनस कर देना है। तो देखिए दोस्तों अब इसका पाँच स्क्वायर कर दीजिए और दो घटा दीजिए, तो कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस। अब पच्चीस में दो घटेगा तो कितना हो जाएगा तेईस, तो तेईस आंसर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यही प्रश्न दोस्तों वही है, देखिए दोनों में प्लस प्लस है तो तीन दिया हुआ है, तो तीन का स्क्वायर अब माइनस क्या करेंगे दो कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा नौ हो गया, और नौ में दो घटा तो कितना बच गया सात, तो सात आपका इसका आंसर हो गया। इसका आंसर कितना हो गया दोस्तों सात। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है देखिए, देखिए दोस्तों अब जो है आपका सूत्र आ गया, यही सूत्र पर आपको देखिए यहाँ माइनस है और यहाँ क्या है प्लस है। जब माइनस प्लस रहे, यानी कि याद रखिए शुरू में अगर यदि जो संख्या दिया रहेगा वहाँ माइनस है तो क्या करेंगे जोड़ देंगे, अगर दोनों में प्लस रहेगा तो क्या करेंगे यहाँ पे घटा देंगे। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए दोस्तों आपका यहाँ देखिए माइनस है तो क्या करेंगे इस, इस, इस बार जोड़ देंगे, तो ए, वो, क्या होगा यहाँ पे टू पे स्क्वायर कर देंगे, अब प्लस टू तो कितना हो गया यहाँ पे चार हो जाएगा, आपका चार हो गया, अब प्लस टू बराबर कितना हो गया छः। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया ऑप्शन ए बिल्कुल सही है दोस्तों। कुछ नहीं करना था, बस दो का स्क्वायर कर दिया प्लस दो जोड़ दिया, क्योंकि यहाँ आप देख रहे हैं सूत्र पहले देखे थे दोस्तों माइनस प्लस है, यहाँ माइनस है तो जोड़ देंगे, अगर यहाँ प्लस रहेगा तो घटा देंगे, यहाँ प्लस रहेगा तो घटा देंगे, तो कितना हो जाएगा चार प्लस दो बराबर छः। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए यह प्रश्न भी उसी तरह से बनेगा, तीन का स्क्वायर अब प्लस टू, क्योंकि यहाँ माइनस है तो अब हो जाएगा यहाँ पे नौ हो जाएगा, अब प्लस टू तो कितना हो जाएगा ग्यारह। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों कितना हो जाएगा ग्यारह। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका कह रहा है कि किसी कक्षा में पैंतीस लड़का तथा पंद्रह लड़कियाँ हैं तो उस कक्षे में लड़कियों का प्रतिशत निकालें। दोस्तों कोई कक्षा है और उस कक्षा में पैंतीस लड़का है, पंद्रह लड़कियाँ हैं, तो उस कक्षा में, कक्षा में लड़कियों का प्रतिशत कितना होगा। तो दोस्तों पहले उस कक्षा में टोटल लड़की कितना हो जाएगा दोस्तों पैंतीस प्लस पंद्रह यानी कि पचास हो गया, कितना हो गया पचास। तो दोस्तों इस टोटल हो गया पचास, पूछ किसका रहा है दोस्तों पंद्रह। तो क्या करेंगे इसे बनाने के लिए, तो पंद्रह बटे मतलब पूरे कक्षा का ना पूछ रहा है, तो पूरा कक्षा में कितना है पचास लड़का, पचास टोटल विद्यार्थी पचास है, तो पचास को नीचे रखेंगे और गुना कर देंगे एक सौ से, क्योंकि प्रतिशत था, प्रतिशत निकालना था। तो देखिए दोस्तों अब यहाँ पे आप कटा दीजिए इसको, यहाँ पचास दूना सौ, अब पंद्रह पंद्रह दूना तीस। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका तीस। इस प्रश्न का उत्तर हो गया तीस। अगर नहीं समझे तो एक बार फिर से पीछे करके देख लीजिए। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न है दोस्तों पच्चीस का जीरो पॉइंट टू फाइव प्रतिशत के बराबर है। तो दोस्तों यह प्रश्न को बनाने के लिए अब डायरेक्ट क्या करिए, पच्चीस गुना जीरो पॉइंट पच्चीस और जब प्रतिशत लिखिएगा तो एक सौ होगा। अब फिर ये ये इसको पॉइंट उड़ाइएगा तो कितना हो जाएगा आपका एक सौ होगा। तो ऐसा करिए दोस्तों चार जीरो है, आप डायरेक्ट बना सकते हैं, वैसे आएगा आंसर उतना ही। अगर आप इसको कटा दीजिएगा पच्चीस चौके सौ, अगर इसको कटा दीजिएगा पच्चीस चौके सौ, अब फिर चार सौ हो जाएगा, फिर आ, मतलब सोलह बार में कट जाएगा, तो भाग दीजिएगा तो आपका उतना ही आंसर आएगा। तो क्या करिए दोस्तों, पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस, तो छः सौ पच्चीस होता है, छः सौ पच्चीस होता है पच्चीस का स्क्वायर, लेकिन चार मतलब एक दो तीन चार शून्य है, तो चार शून्य के बाद ऊपर में हम बैठा देंगे तो एक दो तीन है, एक जीरो दे के बैठा दीजिए पॉइंट, एक जीरो इधर लगा दीजिए, तो आपका zero point zero six two five आ गया, यानी कि जीरो शून्य दो सिक्स टू फाइव। तो देखिए दोस्तों कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों किसी संख्या का सत्तर प्रतिशत उनचास होगा, तो किसी संख्या है दोस्तों उसे एक्स मान लिया, और का कितना है सत्तर प्रतिशत, तो सत्तर दे दिया दोस्तों, और उसका एक सौ बैठा दिए, और कितना का रहा दोस्तों उसका उनचास होगा, तो लीजिए उनचास कर दिया। अब ये जीरो ये जीरो कट गया, आप जानते हैं कि सामने सामने करता है, तो सत सत्ते उनचास ये कट गया। अब इसको कोनो कोने गुणा करिए तो कितना हो जाएगा, तो एक्स बराबर हो जाएगा आपका सत्तर। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। एक बार फिर देख लीजिए, कुछ नहीं दोस्तों, एक्स गुना सत्तर बटे एक सौ, क्योंकि ये प्रतिशत था, अगर है उनचास होगा तो उनचास यहाँ लिख दिया, तो एक जीरो और एक जीरो कटा दिया, ऊपर में सात बज गया, तो सामने सामने कट सकता है, सत सत्ते उनचास ये कट गया। अब जहाँ जब कोना कोने गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स बराबर सत्तर हो गया। तो चलिए आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों बीस पैसा, बीस पैसा पाँच रुपये का कितना प्रतिशत होगा, बीस पैसा, यानी कि दोस्तों आप देख रहे हैं इसको भी देखिए, इसको भी हमें पाँच पैसा, पाँच रुपया को पैसा में बदलना है तो कितना जाएगा, ये पाँच सौ होगा। तो चलिए किससे पूछ रहा है, बीस पैसा का पूछ रहा है, तो बीस पैसा पाँच सौ का, तो दोस्तों पाँच सौ पूछ रहा है तो पाँच सौ पैसा नीचे कर दिया गुना एक सौ, तो यह हो जाएगा दोस्तों आपका ये डबल जीरो और ये डबल जीरो कट गया, पाँच चौके बीस यानी कि चार प्रतिशत। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है आपका, यदि किसी संख्या का दो सौ नब्बे हो तो उस संख्या का अस्सी प्रतिशत कितना होगा? अस्सी प्रतिशत कितना होगा? देखिए कोई संख्या है दोस्तों, उसका कराए दो सौ प्रतिशत, लीजिए दो सौ प्रतिशत, दो सौ बट्टे एक सौ, और कितना कराए नब्बे हो रहा है, नब्बे लिख दें दोस्तों। तो ये जीरो और ये जीरो कट गया, अब ये पैंतालीस दोनों नब्बे कट गया, तो एक्स बराबर कितना आ गया दोस्तों आपका पैंतालीस आ गया। अब इस संख्या का भी कराए अस्सी प्रतिशत, इस संख्या का भी अस्सी प्रतिशत कराए तो पैंतालीस आया था, तो पैंतालीस का अस्सी प्रतिशत यानी कि एक सौ। तो देखिए दोस्तों इसको कटा दीजिए, ये कट गया आपका और ये जीरो कट गया। तो अब क्या करना है, यहाँ पे कटा दीजिए चार दूनी आठ, अब पाँच दूनी दस, चार दूनी आठ, पाँच दूनी दस, अब फिर नौ पचे पै गया और पाँच एक का पाँच और नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस हो गया। अब इसे कटा दीजिए नौ चौका छत्तीस, तो दोस्तों आपका आ गया ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही दोस्तों। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों बहुत ही आसान है, दस किलोग्राम का चालीस प्रतिशत कितना होगा? तो दस किलोग्राम का चालीस प्रतिशत, तो लीजिए चालीस प्रतिशत ये हो गया, तो ये जीरो ये जीरो और ये और ये कट गया, तो कितना हो गया आपका चार आ गया, ऑप्शन ए चार के जी हो जाएगा। ऑप्शन, ऑप्शन तो नहीं है दोस्तों, इसका चार हो जाएगा। तो चलिए कुछ नहीं था सवाल में, दस किलोग्राम का कितना करा है चालीस प्रतिशत, तो चालीस प्रतिशत लिख दिया, तो ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो कट गया, तो बराबर कितना गया चार के जी बच गया आपका। तो ऑप्शन, ऑप्शन नहीं दोस्तों, ये चार सही आ गया आपका आंसर, इसका चार के जी था। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों आपका चालीस रुपये का पाँच प्रतिशत कितना होगा? तो चालीस रुपया है का पाँच प्रतिशत, तो पाँच बटे एक सौ। तो देखिए दोस्तों इसको कटा दीजिए यहाँ पे, यह जीरो यह जीरो कट गया, अब पाँच एक का पाँच, पाँच दूनी दस कट गया, और दो एक का दो, दो दूनी चार, दो दूनी चार, देखिए दोस्तों कट गया। आ, फिर से लिख देते हैं दोस्तों, चालीस का पाँच प्रतिशत, चलिए पाँच प्रतिशत हो गया, यह जीरो और यह जीरो कट गया, पाँच एक का पाँच, पाँच दूनी दस कट गया, दो एक का दो, दो दूनी चार, यानी कि दोस्तों दो आएगा इसका आंसर। इसका आंसर कितना आ जाएगा, दो आएगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों पाँच सेंटीमीटर दो मीटर का कितना प्रतिशत होगा? पाँच सेंटीमीटर दो मीटर का कितना प्रतिशत होगा? दोस्तों पाँच सेंटीमीटर है तो पाँच सेंटीमीटर हो गया, और दो मीटर दिया, इसको सेंटीमीटर में बदलेंगे कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। और कितना प्रतिशत पूछा है तो एक सौ। अब देखिए ये डबल जीरो ये डबल जीरो कटा दीजिए, अब अब कटा दीजिए, दो दूनी चार, अब बच गया इसमें एक, अब पॉइंट दे दीजिए, अब पॉइंट दे करके फिर कट, यहाँ दस हो गया, पाँच दूनी दस, यानी कि टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव इसका आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों आपका पाँच सौ रुपये का दो प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का सरल ब्याज क्या होगा? जल्दी बताइए दोस्तों क्या होगा इस प्रश्न का उत्तर। आपको पहले पार्ट में भी इस तरह का प्रश्न बताए हैं, क्या बताए थे, पाँच सौ है तो लिख दीजिए दोस्तों इस तरह के प्रश्न में दोस्तों आपको रुपया दिया रहेगा, वार्षिक दर दिया रहेगा और समय दिया रहेगा और साधारण सरल ब्याज पूछेगा। तो कुछ नहीं दोस्तों, इस तरह का प्रश्न बनाने के लिए आपको देखिए ये वार्षिक तीन वर्ष के लिए कह रहा है और सरल ब्याज यानी कि साधारण ब्याज पूछ रहा है। तो ये तीन वर्ष तक की क्या बढ़ेगा, दो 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 रुपया बढ़ेगा, यानी कि दो प्रतिशत बढ़ेगा, फिर प्लस दो प्रतिशत बढ़ेगा, फिर प्लस दो प्रतिशत, ये तीन वर्ष तक बढ़ेगा। तो कितना हो जाएगा, दो चार छः प्रतिशत हो जाएगा। तो क्या करेंगे यहाँ पे गुना छः प्रतिशत लिख देंगे। चलिए ये डबल जीरो ये डबल जीरो कट गया तो छप्पन छः तीस। आप देख करके बना सकते थे, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है दोस्तों, पहला पार्ट में बताए थे और इसमें भी बताएं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए दोस्तों, यह भी पहला पार्ट में बताएं, बहुत ही आसान तरीका से यह प्रश्न जो है कि चार चार टाइप से बनता है। तो सबसे आसान टाइप क्या था दोस्तों, ए अनुपात बी, ए अनुपात बी कितना दिया हुआ है, चार दिया हुआ है, अनुपात पाँच दिया हुआ है। फिर दोस्तों बी अनुपात सी कितना दिया है, एक छोड़ के लिखेंगे तीन अनुपात चार। अब दोस्तों देखिए तीनों का मान निकल जाएगा, ए अनुपात बी अनुपात सी, तीनों का मान निकल जाएगा। तो क्या करना था, सामने वालों को लिखना था अनुपात सामने, तो इसका सामने क्या हो जाएगा तीन, इसका सामने क्या आ जाएगा पाँच। तो देखिए चार तिया बारह अनुपात पाँच तिया पंद्रह अनुपात पाँचों के बीस। देखिए बारह पंद्रह बीस, बारह पंद्रह बीस कहाँ है, बारह पंद्रह बीस, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, बारह पंद्रह बीस, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है दोस्तों। तो चलते हैं अगले प्रश्न, बहुत ही आसान ट्रिक दोस्तों यह सवाल बनता है। अब आगे दोस्तों चार तथा सोलह का तृतीय अनुपात क्या होगा, चार तथा सोलह का तृतीय अनुपात क्या होगा। तो दोस्तों इसका आपको एक सूत्र याद रखना है, तृतीय अनुपात क्या होता है, यानी कि ए और बी का तृतीय अनुपात होगा आपका बी स्क्वायर बटे ए। तो चलते हैं, तो बी बी के जगह पे ये है, तो सोलह का स्क्वायर करेंगे, सोलह गुना सोलह, अब बटे ए कितना है चार, तो चार चौके सोलह, चार के कट गया और सोलह चौके चौसठ। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया आपका चौसठ। आपको सूत्र ये याद रखना है दोस्तों, तृतीय अनुपात का सूत्र होता है, जब भी दोस्तों तृतीय अनुपात पूछेगा तो आपका ए और बी रहेगा ही, और इस तरह से तृतीय अनुपात पूछेगा तो आपका बी स्क्वायर बटे ए होगा। तो स्क्वायर मतलब दो बार लिख दीजिए सोलह, और ए कितना है चार, तो चार से भाग दे दिए इसको, चार चौके सोलह और सोलह चौकी चौसठ, सोलह चौकी चौसठ हो गया आपका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों, इसका चौसठ हो जाएगा आंसर। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए देखिए अब आ गया फिर यहाँ आपको ए अनु ए तथा बी रहेगा, सॉरी दोस्तों ए तथा बी रहेगा। तो क्या करना है, इसका मध्य अनुपात पूछा है, मध्य अनुपात। तो मध्य अनुपात का सूत्र होता है दोस्तों root under A B, root under A B होता है, याद रखिएगा रूट अंडर ए बी। तो क्या है, रूट अंडर ए बी कर दीजिए, नौ गुना पच्चीस। तो आपका इसका तीन बाहर निकल जाएगा, इसका पाँच निकल जाएगा, तो कितना हो गया पंद्रह, इसका आंसर हो गया पंद्रह, आपका आंसर आ गया पंद्रह। बस रूट अंडर था ए बी, जब दोनों को इसके रूट करिएगा तो ये तीन आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा, अब पाँच आएगा, पाँच तीन पंद्रह आ गया इसका आंसर। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए दोस्तों, अब ये प्रश्न का पूछ रहा है चतुर्था अनुपात क्या होगा। देखिए दोस्तों, इसे पहले डिटेल्स एक बार समझ लीजिए क्या होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ आपका पंद्रह अनुपात बारह हो गया, समा अनुपात आएगा दोस्तों। उसके बाद फिर आपका क्या होगा यहाँ पे बीस, और जो चौथा होगा वह एक्स होगा। क्या होगा, एक्स होगा। तो आप ऐसे बता सकते हैं पंद्रह बटे बारह, अब बराबर समानुपात मतलब बराबर होता है बीस बटे एक्स। तो कोना कोनी गुना करिएगा तो कितना जाएगा, पंद्रह एक्स बराबर बीस गुना बारह। अब दोस्तों एक्स बराबर क्या हो जाएगा, नीचे पंद्रह आ जाएगा। तो अब यहाँ पे देखिए अब कितना आ गया था आपका बीस गुना बारह, अब बट एक्स बराबर था आपका नीचे पंद्रह, तो इसे कटा दीजिए, क्या बार में कट जाएगा पाँच चौके बीस, अब पाँच तिया पंद्रह और तीन एक तीन, चार तिया बारह, तो कितना जाएगा चार चौके सोलह आ गया इसका आंसर, सोलह हो जाएगा दोस्तों। इसका, इसका भी सूत्र होता है दोस्तों, तृतीय अनुपात का सूत्र होता है आपका ए बराबर बी गुना सी, यानी कि ये दोनों गुना सी और ए, तो पाँच कितना था आपका <clears throat> x हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक्स हो जाएगा, नीचे ए होगा, ए होगा, ठीक। तो आपका सूत्र बन जाता है एक्स बराबर जो, जो चौथा संख्या होगा ये तो ओ, <clears throat> तो इसका सूत्र बन जाएगा दोस्तों एक्स बराबर बी गुना सी बटे ए, यही हो जाएगा। अब इस पे बना सकते हैं, पंद्रह नीचे है और बी कितना है बारह है गुना बीस है, तो कटा कटा सकते हैं इसको दोस्तों, इधर से कटाइए, पाँच चौके बीस, अब पाँच तिया पंद्रह, तीन एक तीन, चार तिया बारह, तो चार चौके सोलह, इसका आंसर हो जाएगा सोलह। तो चलिए दोस्तों, अगर अच्छा लगे तो कमेंट जरूर करें और अपने से जूनियर विद्यार्थी में शेयर जरूर करें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।